हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। जल जीवन मिशन 2024 को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट सामने निकल कर आ रहा है कि फॉर्म कैसे भरें। दोस्तों, बहुत लोगों का यहाँ पर कमेंट आता है कि सर जल जीवन मिशन 2024 का हम फॉर्म यहाँ पर कैसे भर सकते हैं, पंजीकरण यहाँ पर कैसे कर सकते हैं। तो दसवीं पास भर्ती निकल कर आ रही है, कितनी मिलेगी सैलरी, पूरी जानकारी वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। तो अब आपको इस वीडियो के माध्यम से जब ये जानकारी पता चलेगी तो उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ भी पूछने की ज़रूरत नहीं है कि सर कैसे भरे फॉर्म, क्या होगा, पूरी जानकारी आपको वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो आप लोगों को क्या करना है, चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट जरूर कर दें। चलिए दोस्तों बनते हैं वीडियो की। दोस्तों आपको बता दें कि जल जीवन मिशन भर्ती 2024 दस्तावेज आपको क्या क्या लगने हैं फॉर्म भरने के लिए। जल जीवन मिशन भर्ती 2024 से संबंधित कुछ आवश्यक डॉक्यूमेंट्स यानी कि दस्तावेज आपके पास होने चाहिए, जो यहाँ हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों आधार कार्ड आपके पास जो है होना बहुत ही यहाँ पर अनिवार्य है, वो तो सबके पास ही होता है। पासपोर्ट साइज फोटो आपको यहाँ पे लगानी होगी। दसवीं पास के मार्क्स आपके पास होना है, बैंक खाता पासबुक होना चाहिए दोस्तों, मोबाइल नंबर आपके पास होना चाहिए, निवास प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। दोस्तों हमने आपको अपनी पहली वीडियोस के माध्यम से भी बताया कि निवास प्रमाण पत्र क्या होता है। निवास प्रमाण पत्र होता है कि आपको कहाँ निवास करते हैं आप, आप जहाँ निवास करते हैं वहाँ का एक प्रमाण पत्र आपका ग्राम प्रधान या आपका सरपंच से बनता है, जिसे दोस्तों यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र कहा जाता है। दोस्तों वो आपके पास होना यहाँ पे अनिवार्य होता है। अगर आपके पास निवास प्रमाण पत्र नहीं है तो आप अपने ग्राम प्रधान या ग्राम प्रहरी के पास, ग्राम प्रधान या सरपंच के पास दोस्तों जाकर उसे बना सकते हैं। तो जल जीवन मिशन भर्ती की पात्रता यहाँ पे क्या होने वाली है। जल जीवन मिशन भर्ती के लिए युवक राज्य का निवासी होना जरूरी है। दोस्तों जिस राज्य में भर्ती होगी उस राज्य का निवासी होना यहाँ पे जरूरी है और न्यूनतम दस पास होना चाहिए। इसके अतिरिक्त युवक की आयु अट्ठारह वर्ष से अधिक होनी चाहिए और पैंतीस वर्ष से कम होनी चाहिए। दोस्तों अगर आपकी आयु यहाँ पे उम्र यानी कि पैंतीस अट्ठारह वर्ष से अधिक और पैंतीस वर्ष से कम है, यानी कि आप चौंतीस या चौंतीस साल या उन्नीस साल के बीच में हैं, तो आपको क्या है यहाँ पे आपकी भर्ती जो है आप यहाँ पे इसमें भर सकते हैं। ये यहाँ पे इसमें पात्रता जो है बताई गई है। दोस्तों इसमें एक पेज यहाँ पे निकल कर आया कि पंजीकरण आप कैसे कर सकते हैं। आपको इसमें नाम डालना होगा, उम्र डालनी होगी दोस्तों, लिंग आपका यहाँ पे भरना है, आपके आपका यहाँ पे ग्राम, मोबाइल नंबर यहाँ पे सब आपको यहाँ पे इसमें फिल करना होता है। Aadhaar number, bank passbook number ये आपको यहाँ पर डालना होता है। आपकी क्या है, कितने में आपने हाई स्कूल किया है ये आपको यहाँ पर डालना होता है। तो दोस्तों पूरी जानकारी आपको हमने वीडियो के माध्यम से बता दी है। दस्तावेज और पात्रता के साथ साथ आपको वीडियो फॉर्म कैसे बनना है वो भी बता दिया गया है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं आपको नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए सभी दोस्तों को वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।